बिग बॉस सीजन 17 के थर्ड वीकेंड का वार की शूटिंग स्टार्ट हो चुकी है ऐसे में इस बार घर से बेघर होने के लिए नॉमिनेट हुए हैं इशा, समर्थ, मनस्वी, अरुन्षिकांत और सना सना पिछली बार भी नॉमिनेट हुई थी और बॉटम टू में थी इसके बाद घर वालों ने सना को बचा लिया और सोनिया एलिमिनेट हो चुकी थी ऐसे में इस बार घर से बेघर कौन होगा इसके लिए ओडियन्स अपना-पना अंदाजा लगा रहे हैं जहां बात करते हैं पहले ईशा और समर्थ की तो ईशा और समर्थ में से फॉर शॉर कोई भी नहीं जाने वाला है क्यूंकि जब से समर्थ में ऐस वाइल कार्ड एंट्री लिया है समर्थ अभी से लाइम लाइट बटोर रहे हैं और no doubt जब से समर्थ घर के अंदर आये हैं तभी से ये पूरा हफता सिर्फ इशा समर्थ और अभिशेक के इर्दगिर्थ ही घुमा है तो जिसे देखकर नहीं लगता है कि इशा और समर्थ का गेम इतनी जल्दी ओवर होगा अब लोग इनका गेम पसंद करें या ना पसंद करें लेकिन बिग बॉस को कॉंटेंट तो ये लोग दे रहे हैं वहीं बात करें अरुन श्रीकान की योगी अचानक भयानक गेमिंग प्लेयर है हमारे घर के अंदर ये इतना कुछ खास करते हुए नजर नहीं आ रहे हैं लेकिन लाइफ फीड में देखा जा सकता है ये किस तरीके से तहलका के साथ इन्होंने अपना एक शो बना लिया है उसमें काफी जादा मस्ती मजा करते हुए अरुन नजर आते हैं भले ही एपिसोड में उनको जगा ना मिलती हो लेकिन लाइफ फीड में उनकी काफी क्लिप्स शोशल मीडिया पर वाइरल हो रही है और नोट आउट बाहर उनके फैंस भी बहुत जादा है जो की उनको काफ काफी जादा सपोर्ट भी कर रही है वहीं आगे चलते हैं और बात करते हैं अब मनस्वी की मनस्वी ने भी समढ़ जुरैल के साथ ही घर में वाइल काड एंट्री मारी और एंट्री मानने के साथ इनकी एंट्री काफी जादा फीकी रही उनका गेम काफी ठंडा है कहीं नॉमिनेट हो चुकी है मनस्वी और नॉमिनेट होने के बाद भी मनस्वी कुछ खास करते हुए नजर नहीं आई हैं। इशा समर्थ और अरुन श्रीकांत बिल्कुल सेफ नजर आ रहे हैं और एक बार फिर से सना मनस्वी के साथ आज पहुची हैं बॉटम टू में अब देखना ये रहेगा कि इस बार फिर बिग बॉज एक नया चाल चलेंगे क्या ऐलिमिनेशन होगा वैसे ऐलिमिनेशन तो किया तो कि इस बार फिर से घरवाले ही डिसाइड करेंगे या वोटिंग ट्रेंड के अकॉर्डिंग ही लोग घर से ऐलिमिनेट होंगे वैल इस बार आपका क्या कहना है कि कौन होगा घर से बेघर हमें कॉमेंट करके जरूर बताए साथ ही टीवी और बॉलिवुट से चु झाल